नमस्कार, मैं बॉबी झा, MNS news live में आप सभी का स्वागत है। आइए देखते हैं आज की बड़ी खबर। नाथूराम गोडसे पर दिए बयान से पलटी साध्वी प्रज्ञा सिंह ठाकुर। देश की राजनीति में इन दिनों नाथूराम गोडसे, कमल हासन और साध्वी प्रज्ञा सिंह ठाकुर चर्चा के केंद्र में है। कमल हासन ने कुछ दिन पहले कहा कि महात्मा गांधी का हत्यारा नाथूराम गोडसे पहला हिंदू आतंकी था। उनके इस बयान पर राजनीति गर्मा गई और वो खुद अदालत के चक्कर लगा रहे हैं। लेकिन उनके बयान पर प्रतिक्रिया जताते हुए साध्वी प्रज्ञा सिंह ने कहा कि नाथूराम गोडसे देशभक्त थे और देशभक्त रहेंगे। प्रज्ञा सिंह के इस बयान के बाद सियासत गर्मा गई। कांग्रेस पार्टी ने फ्रंट फुट पर आकर आलोचना की। प्रज्ञा सिंह के बयान पर बीजेपी भी रक्षात्मक मुद्रा में दिखी और उनसे माफी की मांग की। पार्टी के रुख को देखते हुए प्रज्ञा सिंह ठाकुर ने कहा कि वो पार्टी की अनुशासित सिपाही है और पार्टी के साथ है। उनकी बीजेपी में निष्ठा है। नाथूराम गोडसे के मुद्दे पर जो पार्टी की सोच है, उस सोच का वो समर्थन करती है। नाथूराम गोडसे पर प्रज्ञा ठाकुर के बयान पर कांग्रेस के कद्दावर नेता दिग्विजय सिंह ने निशाना साधा। उन्होंने कहा कि पीएम नरेंद्र मोदी, अमित शाह और राज्य बीजेपी के अध्यक्ष को बयान देना चाहिए। नाथूराम गोडसे देशभक्त नहीं बल्कि देशद्रोही था। प्रज्ञा ठाकुर का बयान देशभक्ति वाला बयान नहीं है, बल्कि देशद्रोह का मामला बनता है। गोडसे को देशभक्त बताने वाली साध्वी प्रज्ञा के बयान को कांग्रेस ने बताया देश का अपमान। भोपाल के बीजेपी उम्मीदवार प्रज्ञा सिंह ठाकुर की तरफ से राष्ट्रपति महात्मा गांधी के हत्यारे नाथूराम गोडसे को देशभक्त करार दिए जाने के बयान पर विवाद गहरा गया है। भोपाल से बीजेपी उम्मीदवार प्रज्ञा सिंह ठाकुर की तरफ से राष्ट्रपति महात्मा गांधी के हत्यारे नाथूराम गोडसे को देशभक्त करार दिए जाने के बयान पर विवाद गहरा हो गया है। प्रज्ञा सिंह ठाकुर के कथित बयान को लेकर कांग्रेस ने बृहस्पतिवार को बीजेपी पर तीखा हमला बोला और दावा किया, इससे सत्तारूढ़ दल का हिंसक चेहरा सामने आ गया है। पार्टी के मुख्य प्रवक्ता रणदीप सुरजेवाला ने कहा कि प्रज्ञा का बयान पूरे देश का अपमान है और इसके लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तथा बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह को माफी मांगनी चाहिए। आज एक बात तो साफ हो गई है कि बीजेपी आई गोडसे के सच्चे वंशज है। हिंसा की संस्कृति और शहीदों का अपमान, यह है बीजेपी बीजेपी एनडीए। उन्होंने दावा किया है कि बीजेपी का हिंसक चेहरा बेनकाब हो गया। आज फिर बापू की विचारधारा पर बीजेपी प्रहार हुआ। प्रज्ञा ठाकुर ने गोडसे को देशभक्त बताकर पूरे देश का अपमान किया है। यह एक ऐसा अक्षम्य अपराध है जिसे देश कभी माफ नहीं कर सकता, सुरजेवाला ने कहा। हाल ही में प्रज्ञा ने शहीद हेमंत करकरे को देशद्रोही बताया था।
और उन्हें श्राप देने की बात की थी। प्रधानमंत्री मोदी ने कोई कार्रवाई करने के बजाय उसकी पीठ थपथपाई। उन्होंने कहा, यही नहीं, कुछ महीने पहले बापू के बलिदान दिवस पर संघ परिवार से जुड़े एक संगठन ने गांधी की हत्या का एयरगन से फिर से चित्रण करने का प्रयास किया, लेकिन उत्तर प्रदेश की बीजेपी सरकार ने इस पर मूक सहमति जताई। तो MNS news live की खबर देखने के लिए आज ही प्ले स्टोर से M N S Hindi app download करें और हमारे channel को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।